नमस्कार दोस्तों, Pawan Wagh Academy में आपका स्वागत है। आज का हमारा टॉपिक है trigonometry. तो चलिए शुरू करते हैं।
दोस्तों, Pawan Wagh Academy पर आपका स्वागत है। मैथ्स के वीडियोस, मोटिवेशनल वीडियोस और जनरल नॉलेज के वीडियोस देखने के लिए please subscribe Pawan Wagh Academy.
दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब our channel, और आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज कमेंट जरूर कीजिएगा और लाइक जरूर कीजिएगा। trigonometry एक बहुत ही स्पेशल और बहुत ही सिंपल टॉपिक। दोस्तों, you will be amazed to know that trigonometry का बहुत ज्यादा यूज हमारे चारों तरफ होता है। आपको अगर किसी मीनार की हाइट पता करनी है तो वहां पर आप trigonometry का यूज कर सकते हैं। आपको कोई दो बिल्डिंग के बीच में आपको डिस्टेंस पता करना है तो वहां trigonometry का यूज किया जा सकता है। तो अलग अलग तरीके हैं। इवन जो अगर आप समुद्र में किसी जहाज में बैठे हैं और अगर कोई पानी के अंदर से आप पर अटैक करने वाला है, ओके, मतलब कोई पनडुब्बी आपके पास है और आपसे कितनी दूर है वो भी आप जहाज में बैठकर पता कर सकते हैं। मीन्स बहुत सारी चीजें हैं। इवन जब समुद्र में जहाज चलता है तो हो सकता है कि नीचे कोई चट्टाने आ जाए तो उसका भी पता हम इसकी मदद से लगा सकते हैं और वो कितनी दूर है that you can find out by using trigonometry. तो trigonometry के बहुत सारे यूज हैं, अपनी लाइफ में आप बहुत जगह उसको यूज करते हो। आपकी टेक्स्ट बुक में दे के रखा है, आप किसी पेड़ की हाइट पता कर सकते हो, आप किसी मीनार की हाइट पता कर सकते हो, जैसा कि मैंने आपको कहा। ये सारे उसके यूजेस हैं। आप अगर इंटरनेट पर सर्च करें तो आपको बहुत बड़ी एक लिस्ट मिलेगी जो आपको क्लियर हो जाएगा कि सही में trigonometry का कितना ज्यादा यूज है। तो इससे आपको क्लियर हो गया होगा कि ये टॉपिक कितना इंपॉर्टेंट है। अब बहुत से लोगों के मन में trigonometry को लेकर बहुत ज्यादा डर है, तो सबसे पहले तो आपका जो डर है वो बाहर निकालिए, क्योंकि trigonometry एक समझने की चीज है, बहुत सिंपल है, डिफिकल्ट नहीं है। आपको लगता होगा सर आप हर टॉपिक के पहले ऐसा बोलते हो, लेकिन that is really true. आप इस एक्सरसाइज को करने के बाद या इस चैप्टर को पूरा कंप्लीट करने के बाद आप इजीली बोलोगे सर सही में ये इजी है। और एक और चीज, शुरुआत में आपको थोड़ा नया है, थोड़ा आपको अटपटा सा लगेगा कि ये नई चीजें आ रही हैं, लेकिन वैसा बिल्कुल नहीं है, वो बहुत अच्छा है, बहुत सिंपल है। ओके, तो आप क्या कीजिए, मैं आपको जिस तरह से बता रहा हूं आप उस तरह से अगर करते हैं तो you will definitely enjoy it and you will be strong in this topic. Okay, बहुत से लोग मुझे बहुत रिक्वेस्ट कर रहे थे कि सर trigonometry डालिए, trigonometry का जल्दी अपलोड कीजिए। ओके, तो उसी के लिए फिर मैंने पहले डिसाइड किया कि पहले trigonometry के हम वीडियोस डालें, बाद में जो बचे हुए टॉपिक है उनको कवर करेंगे। तो trigonometry मीन्स क्या? trigonometry जो वर्ड है वो तीन शब्दों से मिलकर बना है, ट्राई, गोना एंड मैट्रॉन। ओके, अब आप सोचेंगे सर trigonometry और मैट्रॉन आप बोल रहे हैं, तो ये तीन शब्दों से मिलके बना है trigonometry. Tri means three, gona means side and metron means measurement. Three sides का मेजरमेंट। अब थ्री साइड्स का मेजरमेंट किस में? तो थ्री साइड्स होती कहां है? थ्री साइड्स होती है ट्रायंगल की। ओके, तो आप सोच रहे होंगे फिर ट्रायंगल की साइड्स का मेजरमेंट करना है। जी, ट्रायंगल की साइड का मेजरमेंट करना है, लेकिन एक स्पेशल बात ध्यान रखिए, trigonometry पूरी की पूरी बेस्ड है राइट एंगल ट्रायंगल के ऊपर। तो राइट एंगल ट्रायंगल जहां होगा वहां आप trigonometry का यूज कर सकते हैं। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं कि बेसिक इसमें क्या क्या देके रखा है। ओके, आपके फर्स्ट पेज पर तो इसका इंट्रोडक्शन देके रखा है, इंट्रोडक्शन ऑफ ज्योमेट्री, उसमें कुछ आपको फिगर्स, कुछ पिक्चर्स बता के रखे हैं, जिसमें मैंने जैसा कहा कि आप किसी मीनार की हाइट पता कर सकते हैं, किसी ट्री की हाइट पता कर सकते हैं, बहुत सारा उसका यूज है। एस्ट्रोनॉमी में बहुत ज्यादा उसका यूज होता है, फिजिक्स में बहुत ज्यादा यूज होता है। ओके, आपकी टेक्स्ट बुक में पेज नंबर 100 पे देके रखा है, that is let us recall, उसमें राइट एंगल ट्रायंगल देके रखा है। तो एक काम करते हैं, हम सबसे पहले राइट एंगल ट्रायंगल ड्रॉ करते हैं। और राइट एंगल ट्रायंगल, मैंने आपको क्या कहा कि जो trigonometry है वो पूरी की पूरी राइट एंगल ट्रायंगल पर बेस्ड है। उसमें आप जो डिस्कस करते हो, जितने भी क्वेश्चन सॉल्व करते हो, वो सारे के सारे राइट एंगल ट्रायंगल पर ही सॉल्व होते हैं। ओके, तो ये है right angle triangle, triangle A B and C. आपने अभी तक राइट एंगल ट्रायंगल में क्या पढ़ा है? हमने प्रीवियस क्लासेस में राइट एंगल ट्रायंगल से रिलेटेड एक बहुत इंपॉर्टेंट थ्योरम किया है, that is Pythagoras theorem. क्या होता है पाइथागोरस थ्योरम? पाइथागोरस थ्योरम है that is in a right angle triangle the square of the hypotenuse is equal to the sum of the square of the remaining two sides. Okay, क्या बोलता है? The square of hypotenuse. तो राइट एंगल ट्रायंगल में हाइपोटेनियस कहां होता है? राइट एंगल ट्रायंगल में हाइपोटेनियस होता है राइट एंगल की जो अपोजिट साइड होती है वो हाइपोटेनियस होता है। ओके, तो हाइपोटेनियस का स्क्वायर बची हुई दो साइड्स के स्क्वायर के इक्वल होता है। ओके, मैं इसको ले लेता हूं साइड 1, इसको ले लेता हूं साइड 2। आपको कुछ बुक्स में आप कुछ जगह इसको बेस लिख सकते हो, आप इसको परपेंडिकुलर भी लिख सकते हो, पी भी लिख सकते हो। ओके, तो पाइथागोरस का थ्योरम क्या है? In a right angle triangle the square of the hypotenuse is equal to the sum of the square of the remaining two sides. The square of the hypotenuse is equal to sum of the square of the remaining two sides. Sum of the square of the remaining two sides. Means कुछ बुक्स में आपको दिखेगा कि h square is equal to p square plus b square भी लिखते हैं, और इसको अगर हम साइड्स के इसमें लिखें तो क्या होगा? That is AC square is equal to AB square plus BC square.
ओके, ये मेन थ्योरम है पाइथागोरस का और सबसे ज्यादा इसी का यूज आपको trigonometry में करना है। मींस trigonometry में दो चीजें आपके साथ हमेशा रहेगी, एक राइट एंगल ट्रायंगल और एक पाइथागोरस थ्योरम। पाइथागोरस थ्योरम उन जगह पर काम में आएगा जब आपको कोई एक trigonometric ratio दिया होगा और आपको बचे हुए trigonometric ratio पता करने होंगे, तो इसकी मदद से आप जो रिमेनिंग साइड है वो आप फाइंड आउट कर सकते हो। जैसा कि मैंने आपको कहा कि trigonometry में हम सिर्फ राइट एंगल ट्रायंगल की बात करते हैं, तो देखिए मैंने राइट एंगल ट्रायंगल तो वही है, ट्रायंगल ABC। मैंने यहां लिख के रखा है हाइपोटेनियस। हाइपोटेनियस क्या होता है? Opposite side of the right angle is called hypotenuse. तो ये है एच हाइपोटेनियस, इसे हम कहेंगे साइड AC। ये जो है क्या है? ये AC है। ओके, यहां आगे क्या लिखा रखा है? Opposite side of angle A, angle है ये है, तो एंगल ए के अपोजिट साइड यहां पर क्या है? देखिए एंगल ए अगर ये है तो इसके अपोजिट साइड सामने वाली होगी, ओके ये वाली, that is side B, BC। Okay, तो यहां लिखिए BC और यहां लिख के रखा है adjacent side of angle A, adjacent side angle A के पड़ोस की साइड। अगर अब ये अपोजिट साइड हो गई, देखिए हाइपोटेनियस तो ये हो गई, अपोजिट साइड ये हो गई, तो ए की पड़ोसी साइड मतलब क्या है, that is AB। तो यहां आप क्या लिखेंगे, adjacent side of angle A is AB। तो ये तीन साइड्स के बारे में ही हम चर्चा करेंगे और इन तीन साइड्स का यूज करके ही हम ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज फाइंड आउट करते हैं। लेकिन जैसे एंगल चेंज होता है वैसे ये साइड्स चेंज होती है और राइट एंगल ट्रायंगल में दो एंगल्स के बारे में चर्चा होगी। देखिए राइट एंगल ट्रायंगल में एक तो राइट एंगल है, ये फिक्स है, लेकिन अगर मैंने अभी यहां पर बात किसकी की थी, मैंने एंगल ए की बात की थी। अगर मैं यहां पर अगर इस तरह से लिखूं कि अपोजिट साइड, अगर मैं यहां लिखता हूं opposite side of angle C, तो यहां पूरा पिक्चर चेंज हो जाएगा। यहां देखिए सी अगर ये है तो सी की अपोजिट साइड यहां पर क्या आती है, ए बी आती है। ओके, और अगर सी के लिए फिर मैं पूछता हूं कि एडजेसेंट साइड क्या है, अगर पूछा जाए कि what is the adjacent side of angle C, तो एंगल सी की एडजेसेंट साइड आएगी ये वाली, that is BC. तो यहां क्या चेंज आया, जो अपोजिट साइड थी वो एडजेसेंट साइड बन गई और जो एडजेसेंट साइड थी वो अपोजिट बन गई। तो अगर आप एंगल चेंज करते हैं तो आपके साइड्स में चेंजेस आएंगे। ओके, तो वो आपको ध्यान में रखना है। trigonometry में हम जब एंगल्स की बात करते हैं तो इन दो एंगल्स को, अभी तो मैंने ट्रायंगल जो लेके रखा है उसमें मैंने एंगल ए लिया है, लेकिन एंगल को रिप्रेजेंट करने के लिए कुछ सिंबल्स का यूज होता है और वो सिंबल्स क्या क्या है। पहला सबसे ज्यादा सिंबल जो यूज होता है वो होता है थीटा, इसको कहते हैं थीटा। ओके, कुछ जगह पर फाई यूज होता है, कुछ जगह अल्फा यूज होता है, कुछ जगह बीटा यूज होता है, कुछ जगह गामा यूज होता है, कुछ जगह शाई यूज होता है। तो ये कुछ सिंबल्स हैं जो हम एंगल्स के लिए यूज करते हैं। तो ये डिफिकल्ट नहीं है, इनको आपको ध्यान में रखना है। ये है थीटा, ये है फाई, अल्फा, बीटा, गामा, ये शाई। ओके, तो इस तरह से आपको इनका यूज करना है। तो अगर आप देखिए मैं यहां पर यहां थीटा लगा देता, तो एंगल ए के लिए जो मैंने अपोजिट साइड ली थी थीटा के लिए वही रहेगी, एंगल ए के लिए जो एडजेसेंट साइड ली थी थीटा के लिए वही रहने वाली है, वो बदलने वाली नहीं है। ओके, अब जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज इस टॉपिक में है वो है ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज। वो क्या है अब हम उनको देखते हैं। तीन जो ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो वो कौन से कौन से हैं? एक तो साइन होता है, साइन रेशियो, ओके। दूसरा होता है कॉस रेशियो, कोसाइन होता है एक्चुअली वो, लेकिन उसको कॉस कहते हैं, that is cos ratio. और तीसरा होता है टेंजेंट, लेकिन उसको लिखते हैं टेन रेशियो। ओके, तो टेन रेशियो, अब मैंने साइन रेशियो लिख के रखा, लेकिन साइन रेशियो किसके लिए? Sine ratio, cos ratio, tan ratio, ये बनते हैं एक्यूट एंगल्स के लिए। Acute angles right angle triangle में सपोज ये ट्रायंगल PQR है और Q is the right angle और ये R जो है वो एंगल थीटा है। मैंने अभी आपको बताया कि ये जो इस एंगल को छोड़ के जो एक्यूट एंगल है उनको हम अलग अलग सिंबल्स लेके बताते हैं। मैं उनको लिख देता हूं यहाँ, थीटा है, फाई है, psi है, अल्फा है, बीटा है, गामा है। ओके, ये उनका यूज होता है। तो साइन रेशियो का फार्मूला क्या होगा? साइन रेशियो क्या होगा? साइन रेशियो होता है, उसको हम कहते हैं opposite side upon hypotenuse, opposite side upon hypotenuse. Okay, cos ratio क्या होता है? कॉस रेशियो होता है adjacent side upon hypotenuse, adjacent side upon hypotenuse. और टेन रेशियो क्या होता है? टेन रेशियो होता है opposite side upon adjacent side. अब आप सोचेंगे सर हम इसको Learn कैसे करेंगे? बहुत सिंपल तरीका है, आप इसको इजीली Learn कर सकते हो। आप एक स्टेटमेंट आपको Learn करना है, that is O hero A hero O A. Okay, आपको इतना अगर Learn हो गया तो O hero, O for opposite side, H for hypotenuse, तो ये हो गया पहला वाला साइन का। ओके, ये हो गया साइन के लिए। फिर दूसरा वाला है A H, A hero, तो वो हो गया कॉस के लिए। देखिए adjacent side upon hypotenuse, adjacent side upon hypotenuse, ये हो गया कॉस के लिए। और तीसरा वाला है टेन के लिए, टेन के लिए क्या है? OA, तो OA opposite side upon adjacent side, वो है टेन के लिए। तो आपको एक सिंपल सा ये स्टेटमेंट Learn करना है, O hero A hero O A, O hero A hero O A. या फिर आप किसी बच्चे का, आपके क्लास में कोई ऋतिक नाम का बच्चा होगा तो आप उसको बोल सकते हैं O Hrithik, A Hrithik, O A. Okay, तो बहुत सिंपल है, हालांकि कुछ ऐसा ट्रिक निकालनी पड़ती है जिससे आपको इजी लगे। ओके, तो इस तरह से आप इन रेशियोज को पता कर सकते हैं। अब यहां देखिए मैंने थीटा लिख के रखा है, अगर आपको साइन थीटा पता करना हो तो क्या आएगा? यहां पर साइन थीटा क्या होगा?
इस ट्रायंगल के लिए साइन थीटा की वैल्यू क्या होगी। तो इस ट्रायंगल के साइन थीटा की वैल्यू लिखने के पहले हमें जो फार्मूला है हमको वो लिखना पड़ेगा। मैं काम करता हूं, पहले तीनों रेशियो लिख लेता हूं, साइन थीटा, कॉस थीटा और टेन थीटा, मैं तीनों लिख लेता हूं यहां पर। ओके, अब देखिए यहां पर हमने जो फार्मूला कहा है हम वो लिख लें। मैंने जो अभी आपको सिंपल रूल बताया वो क्या था, ओ हीरो, ए हीरो और अगला क्या है, ओ ए। यहां पर आप बीच का अपॉन वाला लाइन खींच लीजिए, O hero, A hero and O A. Okay, अब यहां पर जो आपके सामने ये ट्रायंगल है उसमें हम बात करें, we are talking about the angle theta, we are talking about R. यहां आप साइन थीटा बोलिए या साइन are बोलिए, वैल्यू वही रहने वाली है। ओके, इसको अगर आप साइन थीटा को अगर आप साइन are भी लिखते हैं तो भी चलेगा। ओके, वो भी चलता है, लेकिन अगर यहां पर थीटा देके रखा है तो will take the theta. Okay, तो साइन इस थीटा के लिए अपोजिट साइड क्या है, that is PQ। ये यहां पर अपोजिट साइड है, यहां आप लिख सकते हैं अपोजिट साइड ऑफ एंगल या अपोजिट साइड ऑफ थीटा। और इस थीटा के लिए एडजेसेंट साइड ये होगी, तो यहां लिखिए एडजेसेंट साइड ऑफ थीटा। और आपको ये पता है कि राइट एंगल के सामने जो होता है वो होता है हाइपोटेनियस। ओके, तो अब हम सारी साइड्स लिख लें। यहां देके रखा है OH means opposite side upon hypotenuse, तो अपोजिट साइड क्या है, that is PQ। Okay, opposite side is PQ, adjacent hypotenuse क्या है, PR है, तो PQ upon PR। Cos की वैल्यू हम निकालते हैं, कॉस क्या है, एडजेसेंट साइड अपॉन हाइपोटेनियस, तो एडजेसेंट साइड ये है, हाइपोटेनियस ये है, तो एडजेसेंट साइड हो गई QR और ये हो गया हाइपोटेनियस PR, और opposite side upon adjacent side, तो अपोजिट साइड ये है PQ upon QR, यहां लिखिए PQ upon QR। अभी इनको मैंने तो आपको ये ट्रायंगल के लिए बताया, अब एक काम करता हूं, मैं आपको कुछ थोड़े ज्यादा ट्रायंगल बना के बताता हूं। देखिए इसमें थोड़ा टाइम लगेगा, लेकिन एक बार आपके कॉन्सेप्ट क्लियर हो गए तो आप इजीली एक्सरसाइज कर पाओगे, बहुत क्विकली कर पाओगे, बहुत सिंपल है। ओके, तो अब मैं कुछ ट्रायंगल्स बनाता हूं और उन ट्रायंगल्स में साइन थीटा, कॉस थीटा और टेन थीटा की वैल्यूज हम अलग अलग ट्रायंगल में कैसे निकालेंगे वो मैं आपको बताता हूं। अब देखिए मैंने आपके लिए कुछ ट्रायंगल्स ड्रॉ करके रखे हैं और यहां हमने hypotenuse, opposite side, adjacent side of the theta, हम यहां पर थीटा की बात कर रहे हैं। देखिए इस ट्रायंगल में भी हम इसको थीटा ले लेते हैं। ओके, यहां इसको थीटा लेके रखा है। या एक काम करते हैं, हम इसको थीटा नहीं लेते हैं, हम सामने वाले को थीटा लेते हैं, that is better कि थोड़ा सा आपको एक आइडिया आ जाएगा कि इस कंडीशन में क्या करेंगे। तो देखिए यहां है राइट एंगल ट्रायंगल ABC में जो एंगल B है वो राइट एंगल ट्रायंगल है, राइट एंगल है। ओके, तो मैंने आपको क्या कहा कि opposite side of B that is called hypotenuse. Okay, ये हो गया हाइपोटेनियस, इसको हम एच लिख लेते हैं। अब देखिए यहां हाइपोटेनियस क्या हो गई, that is AC, side AC बोलिए या AC बोलिए। ओके, यहां हाइपोटेनियस क्या होगी इस ट्रायंगल में, इस ट्रायंगल में Q जो है वो राइट एंगल है, तो opposite side of right angle is called hypotenuse, तो यहां पर ये हाइपोटेनियस होगी। ओके, तो हम इसे क्या लिखेंगे, that is PR। Okay, यहां लिखिए PR। यहां पर देखिए, यहां ये राइट एंगल है, एंगल E, DEF में एंगल E right angle है, तो हम क्या करेंगे, E के सामने अपोजिट साइड ये है, that is DF, तो will write here DF। Okay, तो हाइपोटेनियस फाइंड करना बहुत सिंपल है, हालांकि सारी साइड्स बहुत इजीली हम लिख लेंगे। देखिए यहां पर लिखा opposite side of theta, theta ये है, थीटा के लिए अपोजिट साइड कौन सी है, सामने की, that is what AB। मैं यहां पर O लिख लेता हूं, अपोजिट साइड वाला, that is AB, side AB। Okay, अब अपोजिट साइड यहां पर, यहां थीटा यहां देख रखा है पॉइंट, जो वर्टेक्स P है, यहां जो एंगल बन रहा है that is theta, इसकी अपोजिट साइड क्या है, that is RQ, तो यहां लिखिए RQ। यहां पर थीटा के अपोजिट साइड क्या है, that is EF, यहां लिखिए EF। Okay, अब देखिए एडजेसेंट साइड ऑफ थीटा, जो साइड लग के होती है पड़ोस वाली, okay, what is that, that is BC, तो यहां लिखिए BC। Okay, O के लिए एडजेसेंट साइड ये है, that is PQ, तो यहां लिखिए PQ। Okay, theta के लिए यहां पर अपोजिट साइड हमने EF लिखी थी, ये अपोजिट साइड थी, और यहां एडजेसेंट साइड कौन सी है, this one, that is called DE, तो इसको यहां DE लिख लीजिए। ओके, तो ये बहुत सिंपल है, आप एडजेसेंट साइड, हाइपोटेनियस और अपोजिट साइड इजीली निकाल सकते हैं, कोई बहुत डिफिकल्ट नहीं है। जो भी ट्रायंगल आपके सामने है, आपको क्या करना है, राइट एंगल के सामने वाली जो साइड होगी उसको हाइपोटेनियस लिख लेना है, जो भी एंगल आप ले रहे हैं उसके अपोजिट जो साइड होगी उसको अपोजिट साइड पे लिख लेना है, और उसको लग के जो साइड है वो एडजेसेंट साइड में आ जाएगी। ओके, अब हमने यहां पर hypotenuse, opposite side, adjacent side लिख ली। साइन थीटा, मैंने साइन थीटा का आपको क्या कहा, ओ हीरो, तो ओ हीरो हम यहां पर साइड डायरेक्ट फार्मूला लिख लें। फार्मूला क्या था, ओ हीरो, ए हीरो और OA, ये तीन चीजें ध्यान रखना थी, तो मैंने डायरेक्ट फार्मूला लिख लिया यहां पर। ओ हीरो मीन्स यहां पर हमको अपोजिट साइड लिखना है, ठीक है, हमको क्या लिखना है, अपोजिट साइड लिखना है। तो अपोजिट साइड यहां देखिए क्या है, that is AB, और यहां हाइपोटेनियस क्या है देखिए, that is AC। Clear हो गया होगा आपको कि साइन थीटा जो है इसका फार्मूला क्या होता है, अपोजिट साइड अपॉन हाइपोटेनियस। हम उसको ओ हीरो, मैंने शॉर्टकट जो बताया आपको, O hero, A hero, OA। Okay, तो अपोजिट साइड अपॉन हाइपोटेनियस, तो opposite side AB, hypotenuse OH। यहां कॉस थीटा इसके लिए क्या होगा, इसके लिए कॉस थीटा होगा AH, adjacent side upon hypotenuse. तो एडजेसेंट साइड यहां पर क्या थी, BC, BC upon hypotenuse. तो BC upon, हम इसको लिख दें BC upon AC। Okay, और यहां पर tan theta क्या था, OA, opposite side upon adjacent side, तो opposite side AB upon adjacent side BC, तो AB upon BC। Okay, AB upon BC। आपको क्या करना है कि जो भी ट्रायंगल आपके सामने है, पहले आपको जिस थीटा के बारे में आपको डिटेल निकालनी है उसका आपको इस तरह से लिख लेना होगा। हालांकि ये बहुत बड़ा मेथड है, लेकिन जब हम क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो आपको क्लियर हो जाएगा कि हमको उसको किस तरह से शॉर्ट में लिखना है और इजीली आप उसको कर पाओगे। अब देखिए साइन थीटा यहां पर जो था वो था AB upon AC। इस ट्रायंगल में साइन थीटा क्या होगा, यहां पर साइन थीटा का फार्मूला हमारा क्या है, OH, O hero. Okay, तो यहां अपोजिट साइड क्या है, यहां अपोजिट साइड है RQ, RQ upon hypotenuse, तो RQ upon PR। Okay, RQ upon PR। और यहां साइन थीटा क्या है, यहां साइन थीटा है अपोजिट साइड अपॉन हाइपोटेनियस, तो EF upon DF, EF upon DF। Okay, अब हम यहां कॉस थीटा निकालें इस वाले में, यहां कॉस थीटा क्या आएगा, कॉस थीटा का फार्मूला हमारा क्या है, A hero, adjacent side upon hypotenuse, तो एडजेसेंट साइड यहां पर है PQ, hypotenuse है PR, तो यहां लिखिए PQ, पहले एडजेसेंट साइड अपॉन हाइपोटेनियस लिखिए और फिर लिखिए PQ upon PR, PQ upon PR। देखिए यहां पर थीटा के लिए एडजेसेंट साइड PQ और हाइपोटेनियस PR। यहां आते हैं, यहां पर हम कॉस थीटा निकालते हैं, तो यहां कॉस थीटा फार्मूला हम वही लिख लें, ए हीरो। ओके, वो क्या है, एडजेसेंट साइड यहां पर क्या है, DE है और हाइपोटेनियस है DF, तो DE upon DF, DE upon DF। Okay, तो इस तरह से कॉस थीटा भी निकल गया। अब बात करते हैं tan theta की। हमने इस ट्रायंगल के लिए tan theta निकाला है, हम इस ट्रायंगल के लिए tan theta निकालते हैं। tan theta क्या होगा यहां पर, देखिए tan theta का फार्मूला होता है OA, तो O क्या, opposite side that is RQ और adjacent side PQ, RQ upon PQ, RQ upon PQ। अब उसी तरह से यहां पर हम tan theta निकालें, तो यहां देखिए, यहां opposite side EF, adjacent side DE, EF upon DE। Okay, EF upon DE। इस तरह से आपने यहां पर साइन थीटा निकाल लिया। अब देखिए मैंने यहां साइन अल्फा लिख के रखा है।
अगर हम अल्फा लेते, ये मैंने जो हाइपोटेनियस अपोजिट साइड लिखी है, अपोजिट साइड ऑफ थीटा लिखा है, अगर यहां मैं लिख देता अपोजिट साइड ऑफ अल्फा तो यहां ये पोजीशन इनकी चेंज हो जाती। ओके, और फिर उसके हिसाब से आप इसको लिख सकते थे, उसके हिसाब से आप इसको कर सकते हैं। तो I hope आपको ये क्लियर हुआ होगा। ओके, अब हम क्या करते हैं कि हमारी जो प्रैक्टिस सेट 8.1 है हम उसके क्वेश्चन सॉल्व करते हैं और इस तरह से करने के बाद में आप इजीली वो सारे क्वेश्चंस आप इजीली कर पाओगे, आपको कुछ भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। ये बहुत सिंपल टॉपिक है। आइए अब हम प्रैक्टिस सेट 8.1 का क्वेश्चन नंबर 1 करते हैं। इन the figure 8.12, ये फिगर देके रखा है हमारी बुक में। Angle R is the right angle of triangle PQR। PQR में जो एंगल R है वो राइट एंगल है। Okay, write the following ratios. हमें साइन P निकालना है, कॉस Q निकालना है Q को यूज करके, tan P निकालना है, tan Q निकालना है। मीन्स हमको ये दोनों जो एक्यूट एंगल है इनसे रिलेटेड चार ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज की वैल्यू पता करनी है। ओके, तो पहले हम जो P वाले हैं हम उनको करेंगे और फिर बाद में Q वालों को करेंगे। ओके, तो वो आपको सिंपल पड़ेगा। तो यहां लेते हैं, पहले आप लिखिए in triangle PQR angle R is right angle that is 90 degree. Okay, यहां पर आप जो मेन चीज है that is hypotenuse. Hypotenuse क्या है इस ट्रायंगल में? हाइपोटेनियस क्या है? Hypotenuse means the opposite side of right angle and that is PQ। ये क्या है? PQ है the triangle. Okay, अब आगे हम एंगल P के लिए लिखते हैं। ओके, यहां लिखिए opposite side of angle P and adjacent side of angle P। पहले हमको इनको लिख लेना है। Okay, opposite side of angle P क्या है? P की अपोजिट साइड मींस ये, that is RQ, लिखते हैं यहां पर RQ। Adjacent side of P क्या है? अगर P जो है, P के सामने वाली साइड ये है, ये अगर अपोजिट साइड है तो ये वाली साइड जो होगी that is PR। PR उसकी एडजेसेंट साइड होगी। ओके, पड़ोसी साइड जिसको बोलते हैं हम, that is PR। Okay, अब जिस तरह से मैंने एंगल P के लिए लिख के रखा है, हम एंगल Q के लिए भी हम लिख लेते हैं। ओके, यहां लिखिए opposite side of angle Q। Angle Q की अपोजिट साइड, ये अगर एंगल Q है तो उसके सामने वाली साइड होगी अपोजिट, that is PR, और Adjacent side of angle Q, ये क्या होगी? Q के अगर अपोजिट साइड है तो एडजेसेंट साइड RQ होगी। यहां लिखिए RQ। मैंने आपको पहले भी बताया कि ये आपस में एक्सचेंज हो जाते हैं। अगर आप एंगल चेंज करते हैं तो जो अपोजिट साइड होती है वो एडजेसेंट साइड बन जाती है, ओके, और जो एडजेसेंट साइड होती है अपोजिट साइड बन जाती है। ओके, अब हम जो हमें ये रेशियोज निकालने हैं हम उनको लिखते हैं वन बाय वन। तो पहला हमें क्या फाइंड करना है, that is a. हमें ए फाइंड करना है sine P। Okay, sine P। तो हम एक काम करते हैं, शॉर्ट में लिख लेते हैं O hero A hero O A। Okay, sine cos tan। Sine के लिए है O hero, that is opposite side upon hypotenuse. लेकिन अपोजिट साइड किसके लिए? P के लिए, एंगल P के लिए, एक्यूट एंगल जो P है उसकी अपोजिट साइड। अपोजिट साइड क्या है? That is RQ upon hypotenuse क्या है? PQ। तो आप यह लिख सकते हैं that is sine P is equal to, P जो है आपको कैपिटल लिखना है क्योंकि ये वर्टेक्स है, वर्टेक्स कभी स्मॉल नहीं होते। Okay, RQ upon PQ, sine की वैल्यू हो गई आपके लिए। ओके, अब हम बात करते हैं cos Q की। अब हम cos Q निकालते हैं। cos Q क्या होगा? जब हम cos Q लिखेंगे तो cos Q के लिए फार्मूला है H, okay, H A hero. तो A means adjacent side upon hypotenuse. तो एडजेसेंट साइड किसकी? Q की एडजेसेंट साइड। तो Q की एडजेसेंट साइड क्या है? That is RQ। देखिए Q के लिए अपोजिट ये है और ये एडजेसेंट है, तो RQ upon hypotenuse. तो RQ और हाइपोटेनियस क्या है? PQ। तो आप यहां लिख लीजिए cos Q is equals to RQ upon PQ। अगला हमको क्या निकालना है? हमको निकालना है tan P। Okay, यहां लिख लेते हैं C, that is tan P। Tan P, tan क्या होता है? OA means opposite side upon adjacent side. अब अपोजिट साइड किसकी? P की अपोजिट साइड। P की अपोजिट साइड हमने क्या लिखी थी? देखिए RQ, और एडजेसेंट साइड लिखी थी PR। तो RQ upon PR, यहां लिखिए RQ upon PR। QR भी लिख सकते हैं आप, ऐसा कुछ नहीं। ओके, देखिए P के लिए अपोजिट साइड RQ या QR upon PR, ये लिख दिया। ओके, लास्ट वाला इसको फिर से एक बार यहां नीचे लिख लीजिए, टोटल जो इसकी वैल्यू हमने निकाली है that is tan P is equal to RQ upon PR।
और लास्ट वैल्यू हमको निकालनी है tan q की, तो tan q हम निकालते हैं। Tan q formula तो वही रहेगा, opposite side upon adjacent side. Okay, तो अपोजिट साइड Q के लिए क्या है, Q के लिए PR है और ये RQ है, तो यहां लिखिए PR और RQ, यहां पर भी आप देख सकते हैं। और आपको ये लिखना है, एक बात ध्यान रखिए, ये चीज आपको लिखना है, हर क्वेश्चन में ये चीज आपको लिखना है। आप डायरेक्टली अगर ऐसा करते हैं तो वहां आपको एक प्रॉब्लम आएगी, आपको मार्क्स पूरे नहीं मिलेंगे। ओके, शॉर्ट क्वेश्चन है, कोई डिफिकल्ट नहीं है, इस तरह से आपको लिखना ही है। ओके, यह लिख लीजिए tan q की वैल्यू क्या आई, tan q is equal to PR upon RQ। Q के लिए अपोजिट साइड ये PR और ये RQ। तो इस तरह से क्वेश्चन नंबर 1 हमको करना था और इस तरह से हमने इसको किया। अब हम करते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड। आइए अब हम क्वेश्चन नंबर 2 करते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर 2 मैंने लिख के रखा है, ये इसका फिगर है। In a right angle triangle XYZ, angle XYZ is a right angle, means Y जो है वो राइट एंगल है। Okay, A B C are the lengths of the sides of the triangle that are shown in the figure. Okay, यहाँ पर A है, ये B है, ये C है, इस तरह से हमको साइड्स देके रखी है। हमें निकालना है, we have to find sin x, tan z, cos x और tan x। अगर यहाँ देखें तो एक्यूट एंगल यहाँ पर x और z है। ओके, मैंने पिछला क्वेश्चन इरेज करते समय इन चीजों को छोड़ दिया। अब देखिए हाइपोटेनियस यहाँ पर क्या रहने वाली है, अगर ये y right angle है तो इसके सामने वाली साइड जो है that is xz, यहाँ पर जो xz है वो हाइपोटेनियस रहेगी और उसकी लेंथ क्या देके रखी है हमें c, तो उसको c लिख लेते हैं। अब अपोजिट साइड ऑफ, पहला हम यहाँ पर एंगल क्या देके रखा है x, तो x के अपोजिट साइड, तो यहाँ एंगल x लिख लीजिए, यहाँ भी एंगल x लिख लीजिए। Opposite side of angle है x, तो एंगल x की अपोजिट साइड ये है that is yz, यहां लिखिए yz, और yz की लेंथ कितनी देके रखी है that is a। Okay, adjacent side of x, अगर x की अपोजिट साइड ये है तो एडजेसेंट साइड ये होगी that is xy, यहां लिखिए xy और xy की लेंथ कितनी है वो है b। Okay, आगे आते हैं अपोजिट साइड ऑफ एंगल। अब कौन सा एंगल बचा है, एक्यूट एंगल x तो हो गया, z, तो यहां लिखिए एंगल z, angle z के लिए क्या वैल्यू होगी, opposite side of angle z, z के लिए अपोजिट साइड है xy, और xy means उसकी लेंथ कितनी देके रखी है b, और adjacent side of z, z की अपोजिट साइड ये है तो उसकी एडजेसेंट साइड पड़ोसी साइड ये होगी। ओके, that is a, या पहले उसको yz लिखिए और फिर उसको a लिखिए। अब हमें जो चारों trigonometric ratio निकालना है हम वो लिख लेते हैं। पहला है sin x, okay, sin x की वैल्यू निकालना है। उसके बाद जो दूसरा है वो है tan z, और ये दोनों भी x वाले हैं, तो हम एक काम करते हैं, पहले पूरे तीनों चारों लिख लेते हैं। सेकंड क्या निकालना है हमको, हमको निकालना है सेकंड tan z, फिर थर्ड क्या निकालना है हमें, थर्ड निकालना है cos x, और फोर्थ क्या है, फोर्थ हमें निकालना है that is tan x। Sin x, sin x, sin के लिए फार्मूला क्या है पहले वो देखिए, O hero means O upon H means opposite side किसकी, x की। यह लिखिए sin x, तो x के लिए अपोजिट साइड हमने यहां लिख के रखी है, अपोजिट साइड है yz और हाइपोटेनियस क्या है, that is xz। तो sin x की वैल्यू क्या होगी देखिए, yz means क्या, yz means a और हाइपोटेनियस मींस c, तो a upon c इसका आंसर हो गया। ओके, अब हम निकालते हैं tan z। Tan z का फार्मूला क्या है, tan के लिए फार्मूला क्या है, that is OA means opposite side upon adjacent side, किसके लिए, z के लिए। तो opposite side upon adjacent side यहां लिख के रखिए, that was xy upon yz। तो यहां लिखिए tan z is equal to xy upon yz, और इनका मेजरमेंट क्या देके रखा है, लेंथ क्या देके रखी है tan z। देखिए xy है b और yz है a, तो ये हो गया b upon a। अब उसी तरह से cos x निकालना है, तो cos x हम लिखते हैं यहां पर, cos x का फार्मूला, पहले cos का फार्मूला क्या है, वो है a hero, a h, a upon h। तो a, अब cos x के लिए जो एडजेसेंट साइड है वो क्या है, x के लिए एडजेसेंट साइड जो है वो है xy। आप यहां भी देख सकते हैं कि x के लिए जो एडजेसेंट साइड है वो है xy और हाइपोटेनियस जो है वो xz है। एक बार फिर से आप देख लीजिए, x के लिए एडजेसेंट साइड xy और हाइपोटेनियस xz। क्या वैल्यू है इसकी देखिए, xy, xy means what, that is b, और xz means what, xz means c। तो ये हो गया b upon c। इस तरह से तीनों आपने निकाल लिए। आगे हम tan x निकालते हैं। tan का फार्मूला हमारा है O hero, sorry OA, O upon A, opposite side upon adjacent side. तो x के लिए opposite side upon adjacent side, that is yz upon xy, yz upon xy। यहां लिखिए tan x, तो tan x की वैल्यू क्या हो गई, जो लेंथ देके रखिए a upon b। Okay, तो इस तरह से इसको करना है, बहुत सिंपल ये टॉपिक है, डिफिकल्ट बिल्कुल भी नहीं है। ओके, अब हम इसके बाद अगला क्वेश्चन करते हैं, क्वेश्चन नंबर 3। आइए अब क्वेश्चन नंबर 3 करते हैं। क्वेश्चन नंबर 3 देके रखा है, in right angle triangle LMN, LMN एक राइट एंगल ट्रायंगल है and angle LMN is 90 degree. देखिए एंगल M जो है वो 90 डिग्री का है, वो राइट एंगल है। Okay, and the angle A, the measurement of angle A is 50 degree and Measurement of angle N is 40 degree. ये 50 डिग्री देके रखा है L और ये 40 डिग्री देके रखा है N। So we have to write the following ratios sin 50, cos 50, tan 40 and cos 40। Okay, तो इस तरह से हमको इनको निकालना है। तो अब क्या करेंगे हम, जैसे अभी हमने प्रीवियस क्वेश्चन में किया कि हम सबसे पहले यहां पर लिख लें कि हाइपोटेन्यूज क्या है। यहां लिखिए in triangle LMN angle M is equal to 90 degree. Here hypotenuse क्या है, हाइपोटेन्यूज यहां पर है side opposite to right angle is called hypotenuse, that will be LN। तो ये हो गया LN hypotenuse. Okay, अब आगे क्या देके रखा है हमको, sin 50 cos 50 निकालना है। तो अब हम यहां लिख लें that is opposite side of 50 degree angle, angle 50 degree. तो एंगल 50 डिग्री के अपोजिट साइड कौन कौन सी है, देखिए MN, यहां लिखिए MN। फिर यहां देखिए अगला हमको किस क्या निकालना है, अपोजिट साइड हमने निकाल लिया 50 डिग्री का, तो 50 डिग्री का एडजेसेंट साइड क्या होगा, that will be LN। यहां लिखिए adjacent side of 50 degree, that will be LM। Okay, अब हमको क्या निकालना है, हमें निकालना है that is adjacent side of 40 degree and opposite side. Opposite side तो LM आ जाएगी और ये LN आ जाएगी। मैंने आपको कहा था कि आपस में इंटरचेंज हो जाती है। ओके, यहां लिखिए अपोजिट साइड ऑफ 40 डिग्री, ये होगी LM। Okay, और adjacent side of 40 degree angle, that is adjacent side होगी MN। Okay, आप इसको 40 डिग्री लिख सकते हैं या यहां पर ऐसा भी लिख सकते हैं कि adjacent side of angle N, angle N लिखा तो भी चलेगा। ओके, यहां आप चाहे तो एंगल के नाम लिख सकते हैं या आप चाहे तो यहां पर एंगल का मेजरमेंट लिख सकते हैं। ओके, अब हमें क्या निकालना है, we have to find sin 50। तो सबसे पहले हमें जो फाइंड करना है हम वो लिख लें, that is sin 50। Sin 50 का फार्मूला, sin 50 के लिए जो साइन का रेशियो है उसका फार्मूला क्या है, O hero, that is O upon H। तो O upon H क्या है, अपोजिट साइड अपॉन हाइपोटेनियस। तो अपोजिट साइड 50 के लिए that is MN और हाइपोटेनियस LN। तो यहां लिखिए MN upon LN that is sine 50 degree. बस आपको इतना ही करना है। सेकंड क्या देके रखा है? सेकंड देके रखा है cos 50। Cos 50 क्या है? Cos का फार्मूला क्या होता है? That is A hero, that is A upon H, adjacent side upon hypotenuse. तो एडजेसेंट साइड क्या है 50 की? 50 डिग्री के अपोजिट, that is LM। देखिए इसके एडजेसेंट साइड कौन सी है? LM है। तो यहां लिखिए LM upon hypotenuse LN। Okay, ये हो गई cos 50 degree की वैल्यू। अब अगला क्या है? थर्ड, वो है tan 40। Third है tan 40। Tan 40, tan का फार्मूला क्या होता है? OA, that is O upon A, means opposite side upon adjacent side. तो 40 के अपोजिट LM है, एडजेसेंट MN है। तो यहां लिखिए LM upon MN that is tan 40 degree. और लास्ट जो हमको निकालना है वो क्या है? वो है cos 40। तो cos का फार्मूला क्या होता है? Cos का जो रेशियो होता है वो किसके इक्वल होता है? That is A hero, A upon H, adjacent side upon hypotenuse. तो 40 का एडजेसेंट साइड MN होगा, हाइपोटेनियस LN होगा। तो लिखिए MN upon LN that is cos 40। आप सोच रहे होंगे सर हम डायरेक्टली अगर इसको करें तो चलेगा क्या? देखिए हम जब कोई क्वेश्चन सॉल्व करते हैं तो हमें स्टेप बाय स्टेप जाना होता है। अगर आप ये तरीके से लिख लेते हैं तो उसमें आपके मार्किंग सिस्टम, जब भी आपको मार्क्स मिलते हैं, जो चेक करने वाला जो एग्जामिनर है वो आपको पूरे मार्क्स देगा अगर आप पूरे तरीके से स्टेप बाय स्टेप उसको करते हो। ये हो गई शॉर्ट मेथड, सिर्फ आपने इतना किया तो शॉर्ट हो जाएगा, तो ये लिखना जरूरी है। ओके, हालांकि ये जो वैल्यूज हम लिखते हैं डायरेक्ट डायग्राम देख के, डायरेक्ट राइट एंगल ट्रायंगल देख के हम we can write the values. Okay, तो ये हो गया आपका क्वेश्चन नंबर 3। अब हम इसके बाद क्वेश्चन नंबर 4 करते हैं। अब हम क्वेश्चन नंबर 4 करते हैं। क्वेश्चन नंबर 4 देके रखा है, in figure angle PQS is equal to 90 degree and PQR is 90 degree. देखिए इस फिगर में PQS भी 90 डिग्री है और PQR भी 90 डिग्री है and angle PRQ that is alpha, PRQ ये अल्फा है और QPS is theta, QPS जो है वो थीटा है। What we have to find? We have to find sin alpha, cos alpha, tan alpha, sin theta, cos theta, tan theta. Okay, means यहाँ हमारे पास दो राइट एंगल ट्रायंगल है। अभी तक हमें क्या मिल रहा था? अभी तक के हमने जितने क्वेश्चन किए उसमें हमको एक राइट एंगल मिल रहा था, एक राइट एंगल ट्रायंगल मिल रहा था। यहाँ पर दो राइट एंगल ट्रायंगल है। ओके, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन हम दो एंगल के लिए ही काम कर रहे थे इसके पहले भी। So what we will do, first of all we will write here in, पहले हमको साइन अल्फा निकालना है। ओके, तो हम साइन अल्फा के लिए फर्स्ट वाला सॉल्व करते हैं। लिखिए number 1। Okay, solution number 1, and that is right here in triangle. कौन सा ट्रायंगल लेंगे, यहां हमें अल्फा निकालना है तीनों, तो will take this triangle. कौन सा, PRQ। In triangle PRQ angle PQR is 90 degree. आप यहाँ PQR भी लिख सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है। आप सोचेंगे सर ऐसा आप क्यों लिख रहे हैं, it's up to you. आप PQR ही लीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। In triangle PQR angle PQR is 90 degree. Okay, and what is given, this angle PRQ is alpha, angle PRQ is alpha degree. Okay, अब क्या करेंगे, अब यहां लिखिए इसमें हाइपोटेनियस क्या है। हाइपोटेनियस क्या होता है, हाइपोटेनियस होता है side opposite to right angle. हम इस ट्रायंगल की बात कर रहे हैं, तो इसके अपोजिट क्या है, that is PR। Okay, लिखिए यहां पर PR। Okay, अब हमें क्या लिखना है, opposite side of angle alpha. Okay, तो यहां लिखिए अपोजिट साइड ऑफ अल्फा, लिखने की जरूरत नहीं, हम डायरेक्ट अपोजिट साइड लिखिए। अल्फा के अपोजिट क्या है, that is PQ, और एडजेसेंट साइड क्या है, एडजेसेंट साइड देखिए अल्फा के अपोजिट साइड PQ है तो एडजेसेंट RQ होगी, यहां RQ लिख लीजिए। अब हमें क्या करना है, हमें तीनों एंगल निकालने हैं, तीनों रेशियोज निकालने हैं, ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज, और वो क्या है, वो है साइन, कॉस और टेन। तो यहां लिखिए sine alpha is equal to, यहां लिखिए कॉस अल्फा और यहां लिखिए tan alpha. Okay, tan alpha हम अलग इसमें लिख लेते हैं। ओके, क्या फार्मूला था हमारा, हमारा फार्मूला था ओ हीरो, ए हीरो और OA। Okay, अब यहां अपोजिट साइड क्या है, वो है PQ, और हाइपोटेनियस क्या है, वो है PR। Okay, इस इक्वल की साइन को थोड़ा हम सेंटर में लगाएं। कॉस अल्फा के लिए एडजेसेंट साइड RQ, hypotenuse तो PR ही रहने वाली है, और टेन के लिए opposite side upon adjacent side, तो PQ upon RQ। यह लिखिए PQ upon RQ लिखिए, QR लिखिए, that is up to you. Okay, अब आप चाहे तो उसको चेक कर सकते हैं। अल्फा के लिए देखिए opposite side PQ hypotenuse PR, PQ PR, अल्फा के लिए adjacent side hypotenuse, adjacent side alpha के लिए adjacent side RQ PR, देखिए RQ PR, और अल्फा के लिए opposite side adjacent side, alpha के लिए opposite side PQ RQ, PQ RQ या QR लिखिए। ओके, तो ये हो गया फर्स्ट पार्ट, फर्स्ट हमारा सॉल्व हो गया। इसमें हमको सेकंड करना है। सेकंड क्या है? सेकंड हमें तीनों थीटा निकालना है। तो थीटा के लिए हम कौन सा ट्रायंगल लेंगे? Will take this triangle. यहां लिखिए now part 2, in triangle PQS angle PQS is 90 degree. Okay, अब इस ट्रायंगल के अंदर हाइपोटेनियस क्या होगी? हाइपोटेनियस कौन सी होगी बताइए? हाइपोटेनियस होती है side opposite to right angle, that is PS। Okay, यहां पर अपोजिट साइड क्या आ जाएगी? यहां पर अपोजिट साइड क्या होगी इसकी? That is, देखिए राइट एंगल के अपोजिट PS हो गया, हम बात कर रहे हैं थीटा की, तो थीटा के अपोजिट क्या हो गया? QS, और एडजेसेंट क्या हो गया? एडजेसेंट साइड कौन सी होगी? देखिए थीटा के अपोजिट QS है तो एडजेसेंट साइड हो जाएगी PQ। Okay, बस अब आपको क्या करना है, अब आपको तीनों जो ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज है वो लिखना है। अभी हम यहाँ पर जैसे हम अल्फा लिख रहे थे, हम यहाँ लिखेंगे, हमें थीटा निकालना है तो यह होगा साइन थीटा, पहला trigonometric ratio, कॉस थीटा, और फिर अगला है टेन थीटा। ओके, मैं यहाँ पर इक्वल लगा लेता हूँ। ये तीनों मैं एक साथ इसलिए लिख रहा हूँ कि फार्मूला लिखने में हमको सिंपल पड़ता है। क्या है formula? O hero A hero O A। Okay, अब हम यहाँ वैल्यू लिख लें। क्या वैल्यू है? Opposite side upon hypotenuse, QS upon PS, लिखिए यहाँ QS upon PS। यहां पर adjacent side PQ upon PS, PQ upon PS, और लास्ट क्या है? Opposite side upon adjacent side, तो QS upon PQ, QS upon PQ। तो आप चाहे तो चेक कर लीजिए। देखिए पहला है opposite side upon hypotenuse, theta के लिए opposite side QS upon hypotenuse PS, देखिए QS upon PS। अगला है एडजेसेंट साइड अपॉन हाइपोटेनियस, तो थीटा के लिए adjacent side PQ upon hypotenuse PS, PQ upon PS। और अगला है opposite side upon adjacent side, तो opposite side QS adjacent side PQ, तो QS upon PQ। इस तरह से इसको करना है। I hope आपको ये एक्सरसाइज समझ में आई होगी, और अगर आपको ये सही में अच्छी लगी है तो प्लीज लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अपना कमेंट जरूर कीजिए, क्योंकि आपकी जब कमेंट्स मिलते हैं तो मुझे क्लियर होता है कि आप क्या चाहते हैं और आपको ये पसंद आया है नहीं आया है। ओके, जल्दी ही मैं आपका अगला वीडियो लेके आऊंगा, that is for practice set 8.2। Okay, तो देखते रहिए Pawan Wagh academy. Thank you for watching this video. धन्यवाद।